मुझे दिल से न भुलाना।
लगता है ऐसा खुदा की कसम तुम मेरे हो।
ये वादा करो कि मोहब्बत करेंगे।
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। लास्ट टाइम मैंने बेग साहब की दस फिल्म्स का ज़िक्र किया था और मैंने आपसे कहा था कि इनकी जो पचास बेहतरीन फिल्म्स हैं उनका ज़िक्र मैं आने वाले जो पार्ट्स हैं उनमें करूँगा। हमने जो एंड किया था लास्ट वीडियो का वो थी दसवें नंबर वाली फ़िल्म जिसका नाम था नादान। तो आज जो ग्यारहवें नंबर पे इनकी फ़िल्म आती है वो है दामन और चिंगारी। दामन और चिंगारी को नुमाइश के लिए पेश किया गया था ईद उल फित्र पे 28 अक्टूबर उन्नीस सौ तिहत्तर को। इसके हिदायतकार शबाब कैरानवी साहब थे। इनकी जो हीरोइन थी वो ज़ेबा साहिबा थी। मेन थिएटर कॉडीन था। ये फ़िल्म तिरसठ हफ्तों तक सिनेमाघरों की ज़ीनत बनी रही और गोल्डन जुबली इस फिल्म ने मनाई। इस फिल्म में नदीम साहब नाकाम आशिक और वफ़ादार दोस्त के किरदार की बुलंदियों पर नज़र आए। नंबर बारह पर इनकी जो फिल्म आती है वो है दिल लगी। दिल लगी एक ऐसी फिल्म है जिसको कोई भी भुला नहीं सकता। बहुत ही ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को हदायतकार असलम डार साहब की डायरेक्शन में बनने वाली फ़िल्म जिसकी हीरोइन शबनम साहिबा थी। मेन जो थिएटर था वो रिवोली था। कुल जो हफ्ते थे वो 86 थे। नदीम साहब की दूसरी प्लाटिनियम जुबली हिट फिल्म। इस रोमानी व नगमाती फिल्म में नदीम साहब ने पहले हाफ में अरबिया और दूसरे हाफ में अलमिया किरदार निगारी के ज़रिए फ़न की बुलंदियों को छू लिया और शायकीन को अपनी अलमिया अदाकारी से रोने पर मजबूर कर दिया। नंबर तेरह पर इनकी जो फिल्म आती है वो है इंतज़ार। इंतज़ार 9 अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर को रिलीज़ हुई, जिसके हिदायतकार एस सुलेमान साहब थे। इसमें इनकी हीरोइन शबनम साहिबा थी। मेन थिएटर बम्बिनो, कुल हफ्ते पचास। इस फिल्म ने गोल्डन जुबली मनाई। बामकसद घरेलू समाजी कहानी पर मबनी फिल्म है। नदीम साहब ने नहायत आला किरदार निगारी का मुजाहिरा किया। नंबर चौदह पर इनकी जो फिल्म आती है वो है अनाड़ी। सैया अनाड़ी मेरे दिल को जलाए, ये सॉन्ग फिल्म दिल लगी का था। ये फिल्म है अनाड़ी, जिसको नुमाइश के लिए पेश किया गया था यकम अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को। हदायतकार एस सुलेमान साहब की ये फ़िल्म और इसकी हीरोइन शबनम साहिबा थी। मेन जो थिएटर था वो रिवॉली था और 104 हफ्तों तक ये फ़िल्म सिनेमा घरों की जीनत रही और नदीम साहब की दूसरी डायमंड जुबली हिट फ़िल्म करार पाई। इस फ़िल्म में नदीम साहब ने एक अनाड़ी देहाती नौजवान के किरदार में यादगार तरीन किरदार निगारी का मुजाहिरा किया और उन्नीस सौ पचहत्तर की बेहतरीन अदाकार का अपना तीसरा निगार अवार्ड भी हासिल किया। नंबर पंद्रह पर इनकी फ़िल्म आती है पहचान, जिसको नुमाइश के लिए पेश किया गया यकम अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर को। इसके हिदायतकार परवेज़ मलिक साहब थे, हीरोइन शबनम साहिबा। मेन जो थिएटर था वो था नशेमन। कुल हफ्ते 122 नदीम साहब की तीसरी डायमंड जुबली हिट फ़िल्म। इस फ़िल्म में भी नदीम साहब ने एक देहाती नौजवान जानू का किरदार अदा किया, मगर अनाड़ी के फर्मों से बिल्कुल मुख्तलिफ़। यही वजह थी कि इस फ़िल्म ने भी अनाड़ी के साथ साथ डायमंड जुबली मनाई और एक ही दिन रिलीज़ होने वाली दोनों डायमंड जुबली फ़िल्मों का एजाज़ हासिल किया, जो उर्दू फ़िल्मों में अभी तक कायम है और शायद इसको कोई भी तोड़ नहीं पाएगा। नंबर सोलह पर इनकी जो फ़िल्म आती है, वो है इंसान और फरिश्ता। ये फ़िल्म रिलीज़ हुई थी छः फरवरी उन्नीस सौ छिहत्तर को। ये फ़िल्म सिल्वर जुबली थी। छब्बीस हफ्तों तक सिनेमाघरों की जीनत बनी रही और इसमें इनकी हीरोइन दीबा साहिबा थी। मेन थिएटर नशेमन। इस फ़िल्म में नदीम साहब ने गैरतमंद भाई के रोल में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस का मुजाहिरा किया और रूही बानो साहिबा ने इनकी बहन का कैरेक्टर प्ले किया था। नंबर सत्रह पर इनकी जो फ़िल्म आती है, वो पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री की एक कामयाब तरीन फ़िल्म है, जिसको आज तक कोई भुला नहीं सका। यह फ़िल्म थी आईना, जिसको रिलीज़ किया गया था 18 मार्च 1977 को। मेन थिएटर बम्बिनो था 401 हफ़्ते तक, यानी कि पाँच साल तक ये फ़िल्म चलती रही चलती रही और क्राउन जुबली हिट ये फ़िल्म साबित हुई और पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा अरसे नुमाइश पजीर रहने वाली फ़िल्म का एजाज़ भी इस फ़िल्म को हासिल हुआ, जो अब तक कायम है। इसमें इनकी हीरोइन शबनम साहिबा थी। इस फ़िल्म के हिदायतकार नज़रुल इस्लाम साहब थे। इस फ़िल्म में शबनम साहिबा और नदीम साहब की अदाकारी को हमेशा ही याद रखा जाएगा। नदीम साहब और शबनम साहिबा ने साल के बेहतरीन अदाकार और अदाकारा के निगार अवार्ड हासिल किए, जबकि आईना मुख्तलिफ़ शोबों में सबसे ज़्यादा बारह निगार अवार्ड हासिल करने वाली वाहिद उर्दू फ़िल्म है। नंबर अठारह पर आती है फ़िल्म अंबर, जो कि पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री की लिविंग लेजेंड एक्ट्रेस मुमताज़ साहिबा की बहुत ही फेवरेट मूवी है और ऑलमोस्ट वो अपने हर इंटरव्यू में इसका ज़िक्र ज़रूर करती हैं।
फिल्म अंबर को नुमाइश के लिए पेश किया गया 6 जनवरी 1978 को। इसके हिदायतकार नज़रुल इस्लाम साहब थे, हीरोइन मुमताज़ साहिबा, मेन थिएटर कोहिनूर, कुल हफ्ते 91। नदीम साहब की तीसरी प्लाटिनियम जुबली हिट फिल्म थी। इस रोमानी व नगमाती फिल्म में नदीम साहब ने आला मयार की कॉमेडी, किरदार निगारी का मुजाहिरा किया। इस फिल्म के जो सॉन्ग्स हैं वो भी मुझे बड़े पसंद हैं और स्पेशल मैं जो है मुमताज़ साहिबा का और मेरा फेवरेट जो सॉन्ग है वो मैं ज़रूर इस वीडियो में प्ले करूँगा, जिस दिन से देखा है तुमको सनम, बेचैन रहते हैं उस दिन से हम। नंबर 19 पर इनकी जो फिल्म आती है वो है मुट्ठी भर चावल, जो कि 16 जून 1978 को रिलीज़ की गई थी, जिसकी हिदायतकारा संगीता साहिबा थी। इसकी जो हीरोइन थी फिल्म की वो भी संगीता साहिबा थी। मेन जो थिएटर था वो अफशां था। कुल 36 हफ्ते चलकर इस फिल्म ने सिल्वर जुबली मनाई। ये राजेंद्र सिंह बेदी के नावल एक मैली सी चादर से माखूज़ थी। इस फिल्म में नदीम साहब ने एक ऐसे सिख नौजवान का किरदार अदा किया जिसकी शादी इसकी भाभी से ज़बरदस्ती करा दी जाती है। नदीम साहब ने ये किरदार बड़े ही खूबसूरत अंदाज से अदा किया था। और वीडियो के एंड में इनकी जो लास्ट फिल्म आती है, नंबर 20 पे इनकी जो फिल्म आती है वो है प्रिंस, जो कि नुमाइश के लिए पेश की गई थी 30 जून 1978 को। इस फिल्म के हिदायतकार एस सुलेमान साहब थे। बाबरा शरीफ साहिबा इनकी हीरोइन थी। मेन जो थिएटर था वो स्टार था। कुल जो हफ्ते थे वो 50, यानी कि 50 हफ्ते तक ये सिनेमा घरों की जीनत बनी रही। नदीम साहब की 20वीं गोल्डन जुबली फिल्म भी यही थी। इस फिल्म में नदीम साहब ने एक अमीर प्रिंस का किरदार बड़े ही नेचुरल अंदाज से अदा किया था। मेहंदी हसन साहब का गाया हुआ गीत ये दिल की सदा है ये मेरी दुआ है बेइंतहा मकबूल हुआ। फ्रेंड्स, अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा और आपको फिर से तजस्सुस में डाल दूँगा और कहूँगा कि आप इंतज़ार कीजिए बेग साहब की अगली वीडियो का, यानी कि पार्ट 3 का, जिसका यकीनन आप सब लोगों को बहुत इंतज़ार होगा। उनके जो परिस्तार हैं उनके लिए खूबसूरत तोहफ़ा है, मैं यही समझता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, comment करके अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि बाकी की ये जो फिल्म्स मैंने आज बताई इनमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी थी और कौन सा फेवरेट सॉन्ग आपका है जो बेग साहब पे पिक्चराइज हुआ। मुझे इजाज़त दें, नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।